आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आज के क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि क्या एडवांटेजेस होते हैं वीट को ग्रो करने का with chickpea in mixed cropping, हमें ये बताना है। तो दोस्तों हम सबसे पहली बात कि जो वीट होता है अगर हम उसको ग्रो करेंगे, ठीक है, उसको ग्रो करेंगे हम किसके साथ, चिक पी के साथ, और ये किसके अंदर होगा, मिक्स्ड क्रॉपिंग के अंदर, तो वो बहुत ही ज़्यादा एडवांटेजियस होता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। उसके कुछ रीज़न्स हैं और उसके रीज़न्स ये हैं। सबसे पहला रीज़न कि अगर हम ऐसा करेंगे तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो यील्ड रहेगी वो क्या होएगी, इंक्रीज़ होगी। तो अगर यील्ड इंक्रीज़ होगी तो ऑब्वियसली ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा फार्मर्स के लिए। उसका सेकेंड रीज़न ये है कि no risk of crop failure, मतलब कि कोई भी रिस्क नहीं रहेगा क्रॉप फेलियर का, कि हाँ अगर हमने इसके साथ कर दिया है तो ऐसा नहीं है कि हमारी जो फसल है वो क्या हो जाएगी, फेल हो जाएगी या फिर वो अच्छी नहीं रहेगी या फिर काम की नहीं रहेगी, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। और जब बिल्कुल भी रिस्क नहीं रहेगा तो ऑब्वियसली ये चीज़ फार्मर्स के लिए बहुत अच्छी रहेगी कि यील्ड भी अच्छी हो रही है, रिस्क भी नहीं है, तो पैसा भी अच्छा मिलेगा। तो ये एडवांटेज होता है वीट को, गेहूँ को ग्रो करने का with chickpea in mixed cropping.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।